मैं आपको बता दूं कि जो हमारी टेन फिल्म प्रोजेक्ट है उसके फर्स्ट एपिसोड जिसकी लागत तकरीबन पच्चीस लाख रुपए आ रही थी, उसका साठ परसेंट कलेक्ट हो चुका है। जो भाई बहन अभी भी इसके कलेक्शन में योगदान करने से बचे हुए हैं वो प्लीज इस क्यू आर कोड पर स्कैन करके अपनी योगदान राशि भेज सकते हैं। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्ते दोस्तों, आप सबका एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel सत्य सनातन में। और आज हम पहुंचे हैं vishwa Hindu parishad कार्यालय और यहाँ पर हम बात करने वाले हैं स्वामी से। मैं इंट्रोड्यूस कराऊंगा आपको थोड़ी देर के बाद में, लेकिन आपको कुछ चीज़ें बताना उससे पहले अत्यंत आवश्यक है। जिस समय पर हम देखा करते थे, हम स्कूल कॉलेजेस में पढ़ते थे, छोटे छोटे स्टिकर्स गांव दर गांव बांटा करते थे, उसमें लिखा होता था गर्व से कहो हम हिंदू हैं। हम सोचा भी करते थे कि भाई ये मुहिम चली कहाँ से है, और खोजबीन करते करते इतने वर्षों के बाद में हम पहुंचे हैं एक ऐसी जगह पर, एक ऐसे स्थान पर, और उन महानुभाव के पास में जिन्होंने इन सब चीज़ों को ना केवल आ, उन्होंने रूपांतरित किया, बनाया, रेखांकित किया, वरन पूरे विश्व के अंदर इसको प्रचारित और प्रसारित भी किया। एक जमाना था जब हिंदू बोलने में भी अपने आप को बड़ी शर्मिंदगी महसूस हुआ करती थी, लेकिन जन जन तक पहुंच करके इस क्रांति को लेकर के जाने वाले हमारे बीच में हमारे सबके प्रिय स्वामी विज्ञानानंद जी अभी मौजूद हैं। सबसे पहले तो स्वामी जी आपका बहुत बहुत स्वागत है सत्य सनातन परिवार पर।
नमस्ते ankur जी, बहुत अच्छा आप आए हैं और चर्चा कर रहे हैं। मेरा प्रिय विषय है, तो इस पर तो मुझे चर्चा करने में बहुत प्रसन्नता भी होती है।
जी। स्वामी जी, आप vishwa Hindu parishad के जॉइंट जनरल सेक्रेटरी भी हैं और पूरे विश्व में आप घूम घूम कर इस समय पर अपने धर्म का प्रचार और प्रसार कर रहे हैं। ऐसे समय में बहुत ज़्यादा सुनने को मिल रहा है World Hindu Congress के विषय में। मैं आपसे जानना चाहता हूं कि ये World Hindu Congress एक्चुअली है क्या?
देखो क्या है कि जब मैं सारी दुनिया में घूम घूम करके हिंदू संगठन, हिंदू का काम कर रहा था, हिंदुत्व का प्रचार कर रहा था, उसको मजबूती दे रहा था, तो हमें दिखाई एक महत्वपूर्ण चीज़ दिया कि हिंदू समाज का सारा मूवमेंट कहीं ना कहीं शुरुआत से, मैं बोलता हूँ अठारह सौ अड़तालीस से इस मूवमेंट को शुरुआत करने वाले आर मुगम नावलर थे श्रीलंका के, फिर उसके बाद स्वामी दयानंद सरस्वती, स्वामी विवेकानंद, फिर कह सकते हैं आर्य समाज के मूवमेंट, सनातन धर्म सभा के मूवमेंट, हिंदू महासभा, बाकी और सभी उसके बाद संगठन जितने भी हुए, ये सारे संगठन कहीं ना कहीं सोशियो कल्चरल रिलीजियस संगठन थे या हिंदू मूवमेंट था।
हमने देखा कि जब तक मूवमेंट के ऊपर economy, education, academia, media, politics, ये चार फाउंडेशनल चीज़ है, उस पर फोकस होकर के जो समाज नहीं काम करेगा तो उसको ताकत नहीं मिलेगी।
हम्म
तो हमने इसी दृष्टि को देखकर कहा कि पहला हमें फोकस करना होगा कि इकॉनमी, हिंदू का दुनिया में फैला हुआ समाज है, उसकी इकॉनमी मजबूत होना चाहिए।
ये तो
इकॉनमी के लिए आपस में नेटवर्किंग होना चाहिए, कोलैबोरेशन होना चाहिए, मार्केट एक्सेस होना चाहिए, अफोर्डेबल कैपिटल की इकोसिस्टम डेवलप होना चाहिए। इन सब चीज़ों पर काम किया इकॉनमी के माध्यम से, जिसका हमने संगठन बनाया वर्ल्ड हिंदू इकोनॉमिक फोरम।
जी
फिर हमने एजुकेशन के फील्ड में, एजुकेशन के फील्ड में भी हमारी बहुत कमी थी, है ना।
जी
एकेडमिया में हमारा कमी था, सारा मूवमेंट, सारा लेफ्टिस्ट मार्क्सिस्ट कंबाइंड हमारे विरुद्ध में था। तो इसको कैसे करेक्ट करना, कैसे इस पर काम करना, तो उसके लिए हमने एक हिंदू एजुकेशन बोर्ड बनाया और एकेडमिक्स लोगों को जोड़ने के लिए World Association of Hindu Education Academician, World Academician of Hindu Academician एक संस्था बनाया।
hmm अच्छा।
इसके माध्यम से हमने काम किया। तो ये दूसरा एक चीज़ है। तीसरा चीज़ है मैं मीडिया। आपने देखा कि मीडिया का फील्ड इतना बड़ा व्यापक है कि छोटी चीज़ को भी बड़ा बना देता है मीडिया।
हम्म
तो परसेप्शन, मीडिया क्या है, परसेप्शन क्रिएट करता है ना, जिसको कहा जाता है आज के ज़माने में words are the new weapon and satellites are the new artillery.
हम्म Yes, बिल्कुल।
आज के शब्द ही बम है ना। तो और परसेप्शन रियलिटी बनाता है, आदमी अच्छी चीज़ को भी बुरा बना देता है ना।
और स्वामी जी ऐसा तो हुआ है कि हिंदुओं के खिलाफ इस मीडिया का प्रयोग किया गया है।
नहीं नहीं, क्योंकि मीडिया हिंदुओं के हाथ में नहीं थी। मैंने हिंदू कहने के लिए नाम थे बॉन्ड हिंदू, लेकिन विचार से हिंदू नहीं थे। विचार से हिंदू को नष्ट करने वाले लोग थे, विचार से हिंदू को डिसमेंटल करने वाले थे। उनके हाथ में ये मीडिया थी, तो वो तो हिंदू के सपोर्ट करेंगे नहीं। तो इस एरिया में हमें मीडिया के क्षेत्र में भी काम करने की आवश्यकता थी, इसलिए हमने हिंदू मीडिया फोरम शुरू किया है ना। अब मीडिया में हमने केवल न्यूज़, प्रिंट, टेलीविज़न नहीं, हमने इंटरटेनमेंट इंडस्ट्री पर भी काम करना शुरू किया। सोशल मीडिया, डिजिटल मीडिया तो है ही, तो ये मीडिया का काम है। फिर पॉलिटिक्स के लिए किया कि हमारे लोग क्या है, पॉलिटिक्स में नहीं जाते है ना।
हाँ।
पॉलिटिक्स में नहीं जाओगे तो आप इन्फ्लुएंस कैसे कर पाओगे ना। और हम लोगों को मैं बार बार कहता हूँ कि हम लोगों ने मंथरा का एक शब्द है ना, कोई नहीं हो ही हमें क्या हानि, ये दास मेंटलिटी है, ये दासी का मेंटलिटी, इससे बाहर निकलो, है ना। मैं कहता हूँ कि महाभारत में भीष्म पितामह युधिष्ठिर को राजनीति का उपदेश देते हैं, सर्वे विद्या राजधर्मेषु युक्ता, सर्वे लोका राजधर्मेषु प्रविष्टा, सर्वे धर्मा राजधर्मे प्रधाना, यथा सर्वे पदा हस्तिपदे निमग्ना, है ना। राजनीति सभी विद्याओं में युक्त है, इसके बिना सारी विद्या अधूरी है ना।
है, निरर्थक है।
राजनीति सभी लोकों में प्रविष्ट है, हर जगह, घर बाहर, स्वर्ग नरक जो भी है ना, इसका कहना है कि सब जगह है।
यह राजनीति सभी धर्मों को रेगुलेट करता है, मॉनिटर करता है, कंट्रोल करता है, है ना। इसलिए सभी धर्मों में प्रधान धर्म है। यथा सर्वे पदा हस्तिपदे निमग्न, हाथी के पैर में सभी पैर समाहित हो जाते हैं ना। तो ये चार एरिया पर फोकस होकर के काम किया और इसके लिए चार संगठन अलग बना है ना। जैसे वर्ल्ड इकोनॉमी के लिए World Hindu Economic Forum, media के लिए हिंदू मीडिया फोरम, एजुकेशन के लिए Hindu Education Board and World Association of Hindu Academician, political के लिए वर्ल्ड हिंदू डेमोक्रेटिक फोरम। अब ये ये, ये फ्रेमवर्क है, फाउंडेशनल काम है, है ना, इस पर हमने काम किया। फिर इनको ड्राइव कौन करेगा? फ्यूचर जनरेशन को आप ट्रेन नहीं करोगे तो दो जनरेशन में सारी उपलब्धि खत्म हो जाती है।
हो जाती है।
आप देखो, द्वितीय विश्व युद्ध से पहले इंग्लैंड सारी दुनिया पर राज करता था, आज पूरा इंग्लैंड का जनरेशन पब गोइंग जनरेशन हो गया है ना।
यस,
तो पब गोइंग जनरेशन हो गया है तो आप देख लो कि आज इंग्लैंड को भी संभालने के लिए इंग्लैंड का आदमी मिला नहीं है ना।
मिला ही नहीं उनको, ऋषि सुनक जा रहे हैं,
हाँ, नहीं ऋषि जन जान रहे हैं। तो तो ये है कि इस एरिया पर हमें काम करना है, तो हमने फ्यूचर जनरेशन को तैयार करना है। इसलिए हमने अमेरिका से लेकर फिजी तक जगह जगह यूनिवर्सिटी एंड कैंपसेस में हमने Hindu Student Council, National Hindu Students Forum, ऐसे जो संगठन एग्जिस्टिंग थे और जो नए संगठन हमने खड़ा किया, उन सब का नेटवर्क करके फ्यूचर जनरेशन को ट्रेन करने के लिए हमने हिंदू स्टूडेंट्स यूथ नेटवर्क खड़ा किया। और हमारी देखो फिफ्टी परसेंट हमारे पहले महिलाएं हैं, है ना। अब हमारे माताओं के जनरेशन में तो कम पढ़ी लिखी हुआ करती, लेकिन हमारे जनरेशन में आने के जनरेशन महिलाएं तो इक्वली पढ़ी लिखी, टैलेंटेड, क्वालिफाइड, नॉलेजेबल, कैपेबल हैं। लेकिन हिंदू मूवमेंट में उनका भी अभी भी पार्टिसिपेशन देखो कम है।
बहुत कम है।
और नैरेटिव बिल्डिंग में तो सारा बिग बिंदी ब्रिगेड में बोलता हूँ, तीस्ता सीतलवाड़, वृंदा कारंत, ऐसे ही लोग डोमिनेट करते हैं।
हाँ हाँ हाँ, बड़ी बिंदी गैंग है।
हाँ, वही बिग बिंदी, जिसको बड़ी बिंदी जिसको आप बोलते हो, मैं बोलता बिग बिंदी ब्रिगेड है ना, बड़ी बिंदी ब्रिगेड। अब वो क्या है, वो डेलिबरेटली करती हैं, ऐसा नहीं है, उनको पता है साड़ी पहन के बिंदी लगा के बोलेंगी।
हाँ अच्छा देखो आप कि साड़ी वही कल्चर्ड तरीके से पहनेंगी, बिंदी लगाएंगी, बाल वाल पूरा सेट, मतलब वो दूसरों को कहेंगी कि तुम स्कर्ट पहनो, दूसरों को कहेंगे शादी मत करो, बच्चे मत पैदा करो, सिगरेट पियो, दारू पियो, तुम्हारा अधिकार है। लेकिन खुद देखो आप पूरा भारतीय नारी तरीके से उसको सज धज के, और विचार वही।
नहीं नहीं, उसके उसका पीछे क्या है वो जानती है ना कि ट्रेडिशनल ड्रेस में अगर हम पढ़ते हुए बोलेंगे तो ये दुनिया में कंज्यूम होता है ना, मीडिया का जो है ना दुनिया में कंज्यूम होता है, उनको लगेगा कि अरे ये लोग ओरिजिनल ट्रेडिशनल इन भारतीय नारी हैं, महिला हैं, और वो बोल रहे हैं अपने ही गवर्नमेंट के के खिलाफ, तो इसका अर्थ सही बोल रही हैं।
यस, और अपने कल्चर के भी खिलाफ।
हाँ, कल्चर कल्चर
I think हो सकता है कि इससे ये भी फर्क पड़ेगा कि जो इंडियन कल्चर्ड जो लेडीज़ हैं, मतलब गांव दर गांव जो लोग, उन पे भी फिर प्रभाव पड़ेगा, वो भी उनकी तरह सोचना शुरू कर देंगे।
हाँ पड़ेगा ना, वो तो स्वाभाविक रूप से प्रभाव पड़ने वाला है ना, क्योंकि क्या है पॉपुलर कल्चर जो होता है इन्फ्लुएंस करता है ना।
हाँ
देखो सिनेमा में, मीडिया में जो चीज़ होता है उसी को लोग अनुसरण करते हैं। तो इसलिए हम ये इन पर भी काम करते हैं कि हमारे महिलाओं का लीडरशिप कैसे डेवलप हो, है ना, उनमें आर्टिकुलेशन कंटेम्पररी विषयों पर चर्चा करने के लिए कैसे हो, है ना, वो हमारे हिंदू समाज में लीडर के रूप में सामने आए, है ना, तो इस पर काम करते हैं। और सातवां चीज़ है कि हिंदू समाज क्या है, भाषा संगठनों में, जाति संगठनों में, जिसको कहते हैं सांप्रदायिक संगठनों में, है ना, बटा हुआ है। सब अपने अपने काम करते हैं, लेकिन सब मिलजुल करके काम नहीं करते हैं ना। तो इसको हम बिना उनको डिस्टर्ब किए हम क्या करते हैं कि सभी संगठनों को एक प्लेटफॉर्म पर लाते हैं और किसी के संगठन में इंटरफेयर नहीं करते हुए सब संगठनों के साथ कॉमन चीज़ में मिलकर काम करते हैं। वो हमारा होता है Hindu organisation temple and association forum. आप तो आचार्य हैं तो आपको पता होगा हो होता कहाँ से आया है, ये, ये संक्षिप्त वर्ड है ना कि होता होता आप जानते हैं कि प्राचीन काल में जो वैदिक यज्ञ होते थे उसके मुख्य जो पुजारी हुआ करते ब्रह्मा, और उसके जो एग्जीक्यूटिव मुख्य पुजारी हुआ करते अध्वरी बोलते थे, और जो सचमुच में हवन करता था, अग्नि कुंड में डालता था, उसका नाम था होता। ये आहुति जो शब्द है वहीं से निकला है। हाँ हाँ हाँ, आहूत करने वाला।
आहूत करने वाला
और जो हिंदी में होता है ना, ये सब वहीं से आया है, इसलिए हो रहा है। तो इसलिए हमने ये इसका नाम है होता। इसे संगठनों का कॉन्फ्रेंस करते हैं। तो इसको एक किसी एक पत्रकार ने बहुत अच्छा लिखा, चार पहियों का रथ है World Hindu Congress, और तीन घोड़े इसको खींच रहे हैं खींच रहे हैं, तो ऐसा स्ट्रक्चर है। और इसको बना करके ये, ये सारे संगठन अपना इन सब क्षेत्रों में रेगुलरली कंटिन्यूअसली दुनिया भर में काम करते रहते हैं। फिर चार साल में हम एक बार इकट्ठे हो जाते हैं दुनिया में लोगों को बताने के लिए कि अब हिंदू भी खड़ा हो रहा है, हमारी अपनी पहचान है और हम दुनिया में हर फील्ड में सकारात्मक दृष्टि से कंट्रीब्यूट कर रहे हैं अच्छी तरीके से, इकॉनमी में, एजुकेशन में, एकेडमिया में, रिसर्च में, इनोवेशन में, साइंस में, टेक्नोलॉजी में, मीडिया में, इंटरटेनमेंट में, पॉलिटिक्स में, है ना, और ये सब कर रहे हैं। तो इन सब चीज़ों का व्यापक प्रभाव पड़ता है। और और मैं देख रहा हूँ कि जब हमने शुरू किया तो इन सब चीज़ों पर कोई चर्चा नहीं करता था, मैं आपको बता रहा हूँ।
स्टार्टिंग में।
हाँ, स्टार्टिंग में जब हमने रजिस्टर्ड किया था इसको
जी, कब रजिस्टर हुआ था वैसे?
ये दो हज़ार दस के दिसंबर में हमने रजिस्टर्ड किया था। और रजिस्टर्ड करने के बाद हम सर भारत सरकार से परमिशन मांगने गए थे। दिल्ली में World Hindu Congress करना था दो हज़ार चौदह में, क्योंकि दो कारण से करना था। किसी चीज़ को स्टार्ट करने के लिए तो कोई आपको चाहिए, जिसको कहते विशेष अकेजन चाहिए। तो एक सौ पच्चीसवीं जयंती थी राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के संस्थापक डॉक्टर केशव बलिराम हेडगेवार जी का, और vishwa Hindu parishad का गोल्डन जुबली था, पचास स्वर्णिम पचास साल हुआ, जिसको कहते हैं ना स्वर्ण जयंती था। तो हमने पहला उसमें किया था। तो आपको एक इंटरेस्टिंग चीज़ बताऊं, जब मैं गया उस समय तो नरेंद्र मोदी गवर्नमेंट नहीं थी, बी जे पी नहीं था वहाँ, तो उस समय हिंदू टेरर की बात किया करते थे, सैफरन टेरर की बात।
जब आपने कहा कि भारत सरकार, तो मेरे दिमाग में अंदर चला सोनिया सरकार।
हाँ हाँ, आपने जो बोला ना, तो जब मैं उस समय जब मैं मिलने गया ज्वाइंट सेक्रेटरी से जो मिनिस्टर ऑफ होम अफेयर में, तो वो डर सा गया है ना मेरे नाम से World Hindu Congress. तो उसने बोला स्वामी जी आपको पता है ये मनमोहन सिंह इसके प्रधानमंत्री है, इसके प्रमुख सोनिया जी हैं और कांग्रेस की गवर्नमेंट है, आप World Hindu Congress के लिए परमिशन मांग रहे हैं। तो मैंने हंसते उनको बोला कि देखो उसका आप लोग बोलते हैं ना ए आई सी सी, जिसको बोलते हैं ना All India
Congress
Congress Committee, All India Congress Committee, तो मैं इसको बोलता एक जो प्रेजेंट गवर्नमेंट है ना A I C C mean All India Christian Congress है और ये World Hindu Congress है, है ना, ये अंतर है, है ना। तब हमने वैसा हमने World Hindu Congress करते हैं। तो पहला World Hindu Congress हुआ था दिल्ली में दो हज़ार चौदह में, और उसके चार साल के बाद हमने दो हज़ार अठारह में शिकागो में किया था। उसका हाँ चार साल के बाद उसका भी अकेजन था कि शिकागो में ही स्वामी विवेकानंद जी ने अठारह सौ तिरानवे में ग्यारह सितंबर, जिसको कहते हैं सितंबर ग्यारह, ग्यारह सितंबर को शिकागो में फेमस भाषण दिया था।
वो हर चार साल में,
अच्छा, लेकिन क्या हुआ आप जानते हैं, ट्विन टावर भी न्यूयॉर्क का वर्ल्ड ट्रेड टावर जो है ना सितंबर ग्यारह को ही तोड़ा गया था इस्लामिस्टों के द्वारा, है ना, जिहादियों के द्वारा।
हाँ नाइन इलेवन बोलते हैं।
हाँ, उसको नाइन इलेवन, वहाँ क्या है पहले ए, महीना बोलते हैं ना सितंबर ग्यारह, हाँ तो सितंबर ग्यारह बोलते हैं हम लोग, पहले डेट पहले बोलते हैं और महीना बाद में बोलते हैं। तो हमने कहा कि भी हमारा तो दब गया और हमारा अच्छा था दब गया, तो हमने कहा अमेरिका में कॉन्फ्रेंस करते हैं अमेरिका को बताने के लिए कि एक ने एक सिविलाइजेशन ने सितंबर ग्यारह को आपका ट्विन टावर तोड़ दिया। एक सिविलाइजेशन जो हिंदू है उसने आपको यूनिवर्सल ब्रदरहुड का मैसेज दिया ना, मैसेज दिया। अब आप आपको किसको पसंद करना है, तो इसको उपलक्ष्य में हमने दूसरा World Hindu Congress किया था। इसमें साठ देशों के ढाई हज़ार डेलीगेट थे, हैं, और सातों कॉन्फ्रेंस बड़ा जब जिसको कहते हैं महत्वपूर्ण सफल कांग्रेस हुआ था। अब दो हज़ार तीसरा कांग्रेस दो हज़ार बाईस में बैंकॉक में होना था, जो थाईलैंड की राजधानी है, लेकिन कोरोना हो गया इसलिए हम इस साल दो हज़ार तेईस में कर रहे हैं। उसका उद्देश्य यही है कि देखो ईस्ट जिसको हम बात करते हैं ना, ये सब हमारे एक प्रकार का बृहत्तर भारतीय संस्कृति का क्षेत्र है। और मुझे याद है अटल जी के समय से और अटल जी के पहले से भी राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के द्वितीय सरसंघ चालक गुरुजी गोलवलकर कहा करते थे कि ये सब हमारा कल्चरल कॉमनवेल्थ है ना। किसी विद्वान ने लिखा है बृहत्तर भारत के नाम से भी लिखा, तो इन सब में लोग अपने लोगों को जोड़ने के लिए फिर हमने सोचा कि बैंकॉक में करते हैं। इस बार का कांग्रेस चौबीस, पच्चीस, छब्बीस नवंबर को बैंकॉक के इम्पैक्ट कन्वेंशन सेंटर में है।
जी।
स्वामी जी, मुझे तो आ, सवाल तो मेरे बहुत सारे थे, लेकिन आ, मेरे दिमाग में ना ये आपने इतना सारा जो बोला है, आपने इतनी संस्थाएं बनाई हैं, लोगों को जोड़ा है और इसको सफलतापूर्वक चलाया भी है, लेकिन आप एक स्वामी हैं, आप एक सन्यासी हैं, तो आ, ये आपका जो मेन एजुकेशन है, मैं थोड़ा सा उसके बारे में जानना चाहता हूँ, क्योंकि अक्सर कर ये लगाया जाता है, अगर आप पूरे भारत में देखेंगे तो कल ही की बात, परसों की बात है कि रजनीकांत आए और उन्होंने योगी महाराज के पैर छुए, तो लोग कह रहे हैं कि तो स्पाइनलेस है, कैसे एक व्यक्ति के सामने झुक रहा है, जो संन्यास परंपरा को नहीं जानते। लेकिन मैं आपको सुनने के बाद में इतना ज़्यादा स्पेल बाउंड हो गया कि मुझे ये लग रहा है कि आपकी एजुकेशन वो तो नहीं है कि आप सिर्फ एक सन्यासी बनने के लिए कहीं गुरुकुल से निकले और बस सन्यासी बन गए। तो मैं जानना चाहता हूँ कि आपने मतलब एजुकेशनी एकेडमिक लेवल पे आपने कौन कौन सी एजुकेशंस हैं जो की हुई है कंप्लीट?
देखो ना, सामान्य दृष्टि से सभी कहते हैं मैं मैं I T से इंजीनियर हूँ, मैं पचासी का ग्रेजुएट हूँ, बीटेक किया हुआ, तो ये तो हमारा पहला पढ़ाई है। उसके बाद मैं गुरुकुल में गया, मैं पाणिनि परंपरा से, प्राच्य परंपरा जिसको पुरानी परंपरा कहते हैं, अष्टाध्यायी से पूरा पढ़ते हुए महाभाष्य तक पढ़ा, फिर छेओ वेदांग पढ़ा, गुरु परंपरा से पढ़ा, छेओ उपांग जिसको कहते हैं, है ना, सांख्य, वैशेषिक, न्याय, है ना, योग, मीमांसा और वेदांत सब गुरु परंपरा से भाष्य सहित मैंने पढ़ा। फिर ब्राह्मण हैं सब पढ़े पढ़े तो, और इन सारा चीज़ों को लगभग हमने आठ नौ साल दस साल हमने पढ़ाई की। पढ़ाई करने के बाद जब हमें जब ये सब पढ़ लिया तब मुझे लगा कि हम जो हमारा हिंदू समाज है, हमारे ऋषि मुनि पूर्वज तो बहुत ज्ञान की बात कर रहे हैं और वो प्रैक्टिकल बात कर रहे हैं, कोई इमोशनल अनप्रैक्टिकल बात ही नहीं करते हैं।
नहीं नहीं है।
तो हमने देखा वो तो इकोनॉमी की इतनी बोलते हैं, कहते थे आचार्य चाणक्य धर्म शुभलम अर्थ, हम सुभाषित सब पढ़ते हैं ना, विद्या ददाति विनयम विद्या यात्री पात्रतम पात्रत्वात् धनम आपनोति धनात् धर्मम ततः सुखम, है ना, पहले धन की। तो अब देखो हम दुनिया में सेवनटीन परसेंट वर्ल्ड पॉपुलेशन है हिंदू, है ना, लेकिन हमारी वर्ल्ड नंबर वन हो गए, लेकिन हमारी इकॉनमी तो चार परसेंट ही है।
वर्ल्ड नंबर वन हो गए।
तो अगर आप दुनिया के बराबर में, है ना, आगे नहीं बढ़ने बोला, दुनिया के बराबर में भी आना चाहते हैं तो कम से कम सेवनटीन परसेंट वर्ल्ड इकॉनमी होना होगा ना। और उसके लिए हिंदू समाज को इस दृष्टि से फोकस करना होगा ना, तभी होगा ना। तो इकॉनमी का देखा, फिर हमने एजुकेशन में देखा, हमारे लोग रिलीजियस एजुकेशन की ज़्यादा चर्चा कर रहे थे, तो हमारे लोग तो मेन स्ट्रीम ये शिक्षा की चर्चा किया है, तो हमने उस पर हमने काम शुरू किया। हमारे यहाँ तो देखो परंपरा ये संचार की थी, तो हमने इसी दृष्टि से मीडिया का भी काम किया। हमारे तो नाट्यशास्त्र की परंपरा है, हाँ, तो फिर हमने कहा कि ये एरिया हम लोगों ने भूल गए हैं, क्योंकि यही एरिया है बहुत स्टीरियोटाइप पैदा करता है। मैं आपको बता रहा हूँ, प्रोफेसर धीरज शर्मा है जो आजकल आई I am Rohtak के डायरेक्टर हैं, उन्होंने आई I am Ahmedabad में जब प्रोफेसर थे तो उन्नीस सौ साठ से लेकर के दो हज़ार दस तक के हर दस डिकेट में पचास पचास बॉलीवुड के सिनेमा का उन्होंने रिव्यू किया और बोला कि बॉलीवुड का सिनेमा ही जो है स्टीरियोटाइप कर रहा है, निगेटिव स्टीरियोटाइप पैदा कर रहा है। तो उन्होंने बताया कि देखो स्टडी किया कि बासठ परसेंट जो फिल्म में जो करप्ट पॉलिटिशियन है, बदमाश पॉलिटिशियन है, उसका सरनेम ब्राह्मण मिलेगा।
यस।
अड़सठ परसेंट जो करप्ट बिजनेसमैन है कर, उन सबका सरनेम बनिया मिलेगा, है ना। मैं कल ही भाषण दे रहा था बनियों के बीच में, तो मैंने कहा आपके पैसे से आपका ही जड़ खोदा जा रहा है, जो आपके विरुद्ध में चोर का नैरेटिव बनाया जा रहा है आपके पैसे से आपको, और आप ताली बजा रहे हैं और आपको पता नहीं है।
और आप ताली बजा रहे हैं।
फिर उन्होंने बोला चौहत्तर परसेंट सिख करेक्टर, जो सिख हमारे गुरुओं की बलिदानी परंपरा है ना, सिख करेक्टर को मुझे जब पढ़ा तब मुझे लगा कि जो हम जो सिखों के ऊपर जोक मारता है समाज, वो कहाँ से आया, तो ये बॉलीवुड से आया कि चौहत्तर परसेंट जो सिख करेक्टर बॉलीवुड में लाफेबल है ना, हंसी मजाक का पात्र है। अब देखिए जो बलिदानी परंपरा है उसको हमने उसको मजाक का पात्र बना दिया। आप सब जानते हैं कि चौरासी परसेंट, उन्होंने बोला कि चौरासी परसेंट जो मुस्लिम करेक्टर वो माफिया हैं, दंगा फसाद करने वाले हैं, एक्चुअल में सिनेमा में भी हैं, सिनेमा में भी वही हैं, एक्चुअल में भी हैं, लेकिन माफिया दंगा फसाद होने के बावजूद भी उनको बड़ा पायस दिखाई दे रहा है, नमाज पढ़ाया जा रहा है, है ना।
एक्चुअल में जो है।
तो आप देखिए जैसे वो किसी ने वो बॉलीवुड जेम वाली हमारी बहन है वो सब करती है ना कि हाँ, तो कि उन्होंने किया कि देखो कि आप आप शोले मूवी में जहाँ पर वो शोले हो रहा है वहाँ बिजली नहीं है, लेकिन अजान माइक से हो रहा है ना, तो ये ये सब बॉलीवुड का, हाँ अकेला, हाँ हाँ हाँ, तो ये सारा चीज़ होता है।
हाँ, स्वाति और संजय ने जी जी अजान जरूर चल रही है और अकेला मुसलमान है जबकि पूरे गांव के अंदर।
तो ऐसा नैरेटिव जो है ना ये स्टीरियोटाइप पैदा करता है, तो इन सब पर भी काम करना है, तो ये सब काम करते हैं। तो इन सब चीज़ों को लेकर काम करना शुरू किया। यूथ को कहा कि हम तो सीधे सीधे कहते हैं भाई आप पसंद करो ना पसंद करो, है ना, लाइक या डिसलाइक करो, आपका जो आयु के कारण आप भविष्य को झेलने वाले हो ना। अगर आप अपने आप को तैयारी से ले लोगे तो अच्छी तरह से झेल लोगे, चुनौती तो खत्म नहीं होने वाली है, चुनौती तो आने वाली है। मैं इसलिए इसलिए बता रहा हूँ कि वर्ल्ड is flat एक बहुत फेमस किताब है थॉमस फ्रीडमैन की ना, उनसे उसने उन्होंने उनसे पूछा बिल गेट्स से, बोला कि what is the secret of the success of China, China आगे क्यों बढ़ रहा है? तो उन्होंने बोला कि the Britney Spears of China is Bill Gates. इसको मैं समझा रहा हूँ कि चाइनीज लोगों का रोल मॉडल ब्रिटनी स्पीयर को होना चाहिए था उस समय की पॉप सिंगर, लेकिन वो नहीं है।
नहीं है,
मैं सक्सेसफुल बिल गेट्स हूँ, वो हमारा रोल मॉडल है, इसलिए चाइना आगे बढ़ रहा है। फिर उन्होंने पूछा अमेरिका क्यों डिक्लाइन हो रहा है ना, क्यों डिक्लाइन हो रहा है अमेरिका? तो उन्होंने बोला the Bill Gates of America is Britney Spears, कि मैं अमेरिका का तो मैं अमेरिकन लोगों का रोल मॉडल होना चाहिए था, लेकिन मैं रोल मॉडल नहीं हूँ।
होना चाहिए था, नहीं हूँ,
कौन है? ब्रिटनी स्पीयर, इसलिए डिक्लाइन हो रहा है। अब देख लो हमारे समाज में हमारा कोई यहाँ पॉप सिंगर आ जाए किसी भी शहर में, हजारों लाखों की संख्या में यूथ आ जाएंगे, डांस ड्रामा हिप हॉप करने के लिए वहाँ तैयार हो जाएंगे, लेकिन कोई भी जो नेशनल इश्यूज़ के ऊपर, नेशनल कॉज के ऊपर तैयार नहीं होगा।
कहीं से जाए नहीं आएगा।
तो ये क्यों है कि ये जो सारा लेफ्ट लिबरल कबाल है ना, जो इंटरटेनमेंट इंडस्ट्री में घुस करके दुनिया के फ्यूचर जनरेशन को डिस्ट्रॉय कर रहा है। अमेरिका जो इतना most powerful, richest, successful military country था, उसको ही अंदर से बैठकर उन्होंने खोखला कर दिया एकेडमिया में। तो इन सब पर भी हम काम करते हैं। तो ये सब काम करके कि भाई हम लोग तो जो भी हैं सो हैं, हम लोग, मैं तो अपने सभी लोगों को बोलता हूँ कि हम लोग जो हैं सो हैं, इसमें हमारा कोई कंट्रीब्यूशन नहीं है, हमारे पूर्वजों का बलिदान है। और वो मैं काउंट करता हूँ तीन सौ छब्बीस बीसी, जो भी उसका डेट हो, माना जाता है तीन सौ बीस बीसी से जो अलेक्जेंडर भारत में आया, तो अलेक्जेंडर के समय से अलेक्जेंडर आया, जिसको ग्रीक, सीथियन, पार्थियन, कुषाण, सखुन, लगभग नौ सौ साल हमारे पूर्वज लड़े, है ना, उनको नष्ट किया और बच गए। उसके बाद जैसे ही थोड़ा हुआ तो अरब आ गए, तुर्क आ गए, मुगल आ गए, और भी बहुत सारे ईरानियन पिरानियन, बहुत सारे लोग जो मुसलमान इस्लामिस्ट हैं ना, हमें ईरान से जोरास्ट्रियन भी आए, पारसी भी आए, हमें उनका स्वागत किया, लेकिन ये सब अटैकर आए ना, तो अब उनसे हमारे पूर्वज ग्यारह सौ वर्ष तक लड़े। अभी उनसे लड़ाई चली रही थी कि फिर पुर्तगीज आ गए, डच आ गए, फ्रेंच आ गए, ब्रिटिश आ गए, उनसे भी पाँच सौ साल लड़ा। इनसे लड़ते हुए हमारे तेईस सौ वर्ष हो गए, है ना। और अगर आप हिस्ट्री के अनुसार मानोगे तो बीस साल में एक जनरेशन बदलता है, बीस साल में एक जनरेशन बदलता है, तो लगभग एक सौ तेरह पंद्रह एक सौ तेरह से पंद्रह जनरेशन हमारे जनरेशन लड़े हैं, उनके बलिदान के कारण हम यहाँ पर खड़े हैं। तो हमारा, हम सब लोगों का दायित्व है कि भाई पूर्वजों का जो बलिदान है उस बलिदान को व्यर्थ नहीं जाने दे। पूर्वजों ने जो किसी होप से बलिदान किया था कि फ्यूचर जनरेशन डिग्निटी रेस्पेक्ट के साथ रह सके, है ना। तो इन्हीं सब चीज़ों को करने के लिए, अपने समाज को बताने के लिए ये सब कर रहे हैं। वो श्री अरबिंदो का बहुत फेमस वर्ड है, the country whose young men are inspired by glory of past. जो देश जिसके नौजवान, जो समाज जिसके नौजवान अपने पूर्वजों पर गर्व करते हैं, है ना, वर्तमान में मेहनत करते हैं ना, परिश्रम करते हैं, भविष्य का उज्जवल भविष्य का स्वप्न देखते हैं, वो आगे बढ़ते हैं। तो इन्हीं सब चीज़ों को लेकर के कि इक्कीसवीं शताब्दी जो लोग कहते हैं हिंदुओं की शताब्दी है, तो उसके लिए हिंदुओं को पुरुषार्थ करना होगा और उनको इन सब चीज़ों पर जो strategic area, economy, education, media, politics पर काम करते हुए यूथ, वीमेन और समाज को डायरेक्शन देना होगा। उसको लेकर World Hindu Congress है और ये World Hindu Congress इस बार बैंकॉक में है।
तो स्वामी जी, अभी तक जितने भी World Hindu Congress हुए हैं उनसे क्या प्रभाव पड़ा है हमारे हिंदू समाज के ऊपर, भारतवर्ष और पूरे विश्व के ऊपर?
देखो, दो चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ, इंटेंजिबल सामने दिखाई देती है, लेकिन ज़माने में हमारा मेन स्ट्रीम मीडिया जो है ना, हिंदी मीडिया भी India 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 word use कर रहा था। अब हमने हमने शुरू से रखा था World Hindu Congress में कि भारत का प्रॉपर मैप होना चाहिए। हमारा टर्म्स ऑफ रेफरेंस है। मैं अच्छे अच्छे लोगों को देखता हूँ, ध्यान नहीं देते, गूगल मैप लेते हैं, कश्मीर कटा हुआ है, चाइना में जा रहा है। तो हमने कहा था प्रॉपर मैप भारत का यूज़ होना चाहिए, है ना। हमने कहा कोई भी हमारे कॉन्फ्रेंस में प्रेजेंटेशन, राइटिंग, स्पीच होगा, इंडिया वर्ड यूज़ नहीं होगा।
नहीं होगा।
कोई कोट हो पुरानी तो बात है, लेकिन नया कोई भारत का यूज़ होगा, हिंदुइज्म वर्ड यूज़ नहीं होगा, हिंदू यूज़ होगा। तो इन सब चीज़ों पर हमने काम शुरू किया। तो एक सबसे बड़ी चीज़ है कि जो लोग हिंदू कहने से पहले घबराते थे, डरते थे, चुप रहते थे, साई थे। मैं जैसे लोगों को बताया कि बॉबी जिंदल का, कल ही मैं बताया, बॉबी जिंदल का परिवार तो हिंदू है, लेकिन वो पॉलिटिक्स में जाने के लिए वो क्रिश्चियन बन गया। लेकिन अब उसी पॉलिटिक्स में, उसी अमेरिका में भी विवेक रामास्वामी गर्व से बोल रहा मैं हिंदू हूँ। <coughs> अभी पंद्रह अगस्त को ऋषि सुनक ने बोला मैं यहाँ हिंदू के रूप में आया हूँ। तो ये जो चीज़ हो रहा है ना, सबसे बड़ी चीज़ है कि हिंदू अपनी आइडेंटिटी को रिगेन कर रहा है।
कर रहा।
और फिर हिंदू को लगने लगा कि अब इस पर, इन सब चीज़ों पर काम करना है। एजुकेशन, इकोनॉमी पर काम कर रहा है, एकेडमिया और एजुकेशन पर काम कर रहा है, मीडिया पर भी देखो धीरे धीरे अब आप देख रहे हो काम कर रहा है, <clears throat> cinema में देखो कश्मीर का
पहले तो स्वामी जी आपने आपने देखा भी होगा कि समुदाय विशेष कहा करते थे, हिंदू को हिंदू, उधर समुदाय विशेष, लेकिन अब नाम भी लिखते हैं और दूसरा पक्ष मुस्लिम पक्ष, ये आने लग गया है।
हाँ आने लगा। यही चीज़ मैं ये सब चीज़ मेन स्ट्रीम मीडिया में आने लगा। तो यही ये, ये सब इसकी सफलता है। और टेंजिबल रूप में इन सारा चीज़ों पर आप काम हो रहा है। आपको पता है पहले भारत में हिंदू स्टडी नहीं पढ़ाया जाता था, अब आज लगभग बीस यूनिवर्सिटी में एम ए हिंदू स्टडी को कोर्स पढ़ाए जा रहे हैं, जो यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन के द्वारा अप्रूव्ड कोर्स है, है ना। तो ये सब उसकी उपलब्धि। अभी एक बड़ा कॉन्फ्रेंस था अमेरिका में, और वो कॉन्फ्रेंस था टेक्नोलॉजी के लोगों का, और वो लोग कहते हैं let's make a Hindu a global brand, है ना। हैं, तो ये सब चीज़ें इसकी उपलब्धि है। और बाकी तो गिनाने के लिए जिसको कहते हैं हर संगठन में ये सब जो उसके जो काम हैं वो सब अपना करते हुए सब आगे बढ़ रहे हैं।
तो स्वामी जी अभी आपके मतलब ऐसे कौन से अचीवेबल पॉइंट्स हैं जो आपने भी सोचे हैं कि अभी हम इस फील्ड में भी पीछे हैं, इसमें कम है, तो हमको वो अचीव करने के लिए फिर आगे का ब्लूप्रिंट इस World Hindu Congress में रखना है?
देखो इस World Hindu Congress में जो हमने होता का जो तैयार किया, Hindu organisation temple association forum, कि हमारे मंदिर सरकार के कंट्रोल में है, है ना, तो इस पर कैसे लिबरेट करना है, है ना। हमारे बहुत सारे मंदिरों के ज़मीन जो क्रिश्चियन संगठनों, क्रिश्चियन कॉलेजेस वगैरह को लीज पर सरकार ने उसको दे दी, तो उसको हमें वापस लेना, हमारी प्रॉपर्टी, उस पर हम अपना इंस्टीट्यूशन सब डेवलप करेंगे। फिर हिंदू एक्टिविस्ट अलग अलग एरिया है जिसको अब हिंदू एक्टिविज्म को बढ़ावा देना है, है ना। हिंदू में संस्कार की कमी हो रही है, वैल्यू सिस्टम डिजनरेट हो रहा है। मैंने बोला ना कि यूथ का है, तो हमने कहा इन सब चीज़ों पर भी हमें काम करना है। एकेडमिया एजुकेशन में मैंने काम किया। देखो जो वेस्टर्न क्रिटिकल जो थ्योरी है, है ना, और वेस्टर्न लिटरेरी थ्योरी जिसको कहते हैं, जिसमें कहा कहा जाता है मार्क्सिस्ट जो क्रिटिकल थ्योरी है, ग्रामस्की है, सब सब पढ़ाया जाते हैं, वो मायाजाल हमारे यहाँ फैल गया है। उसके बारे में हमारी एकेडमिया से कैसे काम करते हुए इस पर इसको आ, काम किया जाए, तो इस पर इस हमारा ब्लूप्रिंट है। फिर इंटरटेनमेंट इंडस्ट्री में देखो, जैसे आपने देखा होगा विवेक अग्निहोत्री ने एक फिल्म बनाया है ना, कश्मीर फाइल है ना, कश्मीर के फाइल के केरला स्टोरी आ गया, और उसके बाद और कई सारी स्टोरी आ रहे हैं। तो इंटरटेनमेंट इंडस्ट्री में भी हमारा हिंदू इकोसिस्टम के रूप में जो हमारे नैरेटिव को और जो सही नैरेटिव है उसको सामने रखे, सच्चा सच्चा इतिहास रखे, उन सब चीज़ों पर काम हम करना है, तो उस पर हम काम करते हैं।
सही है, सच्चा इतिहास।
यही सारा चीज़ है, भविष्य का ब्लूप्रिंट है जिस पर हमें काम करना है। ये इकॉनमी जैसे है ना, टेक्नोलॉजी बहुत चेंजिंग है, है ना, अफोर्डेबल कैपिटल की अवेलेबिलिटी होना चाहिए। आज भी भारत में अफोर्डेबल कैपिटल महंगा है, है ना, बिजनेस इकॉनमी के लिए, है ना, कैपिटल बहुत महंगा है, तो उसको अफोर्डेबल बनाना। तो इन सब चीज़ों पर इकॉनमी, एजुकेशन, एकेडमी, ये जो जो गैप एरिया है उस पर हमने फोकस होकर के ये एजेंडा रख करके काम किया है।
तो स्वामी जी, इस World Hindu Congress में कौन कौन लोग आ रहे हैं फिर?
देखो, तो सबसे पहले मैं बता रहा हूँ कि इस World Hindu Congress में तीन बड़े व्यक्ति और संगठनों को हम सम्मानित कर रहे हैं। जैसे माता अमृतानंदमयी, हिंदुइज्म टुडे जो अमेरिका से छपता है उसके प्रकाशक जो ये सब गोरे हिंदू साधु हैं, हवाई वाले हैं, उसमें सब गोरे हिंदू हैं।
अच्छा।
फिर भारत सेवा संघ संघ जो हिंदुओं का पहला संगठित संगठन था, है ना, उन्नीस सौ सत्रह से चल रहा है। तो भारत सेवा संघ ने बहुत बड़ा काम किया। जो शुरुआत में हिंदू मिलन मंदिर, स्वामी प्रणवानंद जी जो थे, उनको, स्वामी प्रणवानंद जी का भी संबंध गोरखपुर के गोरक्ष मठ से ही है ना, वहीं के दीक्षित ब्रह्मचारी थे योगी गंभीरनाथ जी महाराज के।
हाँ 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 जी,
तो उन, उन इन तीनों को सम्मानित करें, सब लोग आ रहे हैं। और बड़े लोगों में जिसको कह सकते हैं पॉलिटिक्स में भारत से योगी जी आ रहे हैं, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी। कल ही कंफर्म हुआ कि फिजी से जो डिप्टी प्राइम मिनिस्टर है विमान प्रसाद, वो आ रहे हैं। और अन्य देशों को जिसको कह सकते हैं, अन्य देशों से जो पॉलिटिकल फोरम में मिनिस्टर, पार्लियामेंटेरियन, एम्बेसडर ये लोग आ रहे हैं। इकॉनमी में देखो जोहो से श्रीधर वेम्बू, ऐसे बड़े बड़े बिजनेसमैन, प्रोफेसर, एकेडमिशियन आ रहे हैं। एकेडमिया में भी यूनिवर्सिटी वाइस चांसलर लोग आ रहे हैं, और जो यूनिवर्सिटी चलाते हैं एकेडमिक्स लोग आते हैं। मीडिया के भी लोग आ रहे हैं जो रियल मेन स्ट्रीम मीडिया में काम करते हैं, जो टीवी एंकर हैं, मालिक हैं, वो लोग सभी आ रहे हैं। यूथ तो दुनिया भर से आ रहे हैं, वीमेन लोग आ रहे हैं, और हिंदुओं के सभी मेजर बड़े संगठनों के लोग भी वहाँ पहुँच रहे हैं।
पहुंच रहे हैं। तो स्वामी जी, अगर कोई भी इसमें भाग लेना चाहता है तो उसको क्या करना होगा फिर?
देखो, उनको World Hindu Congress का वेबसाइट है।
अच्छा।
आजकल तो गूगल का ज़माना, गूगल में भी डाल लो World Hindu Congress तो आ जाएगा, है ना। लेकिन फिर भी मैं बताता हूँ website W W W dot world Hindu Congress dot O R G, एक वर्ड है World Hindu Congress dot O R G. उस पर जाएंगे तो वहाँ पर ऑनलाइन सारा रजिस्ट्रेशन का है। तो सब लोगों को, ऐसे जो बिजनेस व्यापारी लोग हैं, प्रोफेशनल्स हैं, एकेडमिया में हैं, प्रोफेसर हैं, शिक्षा संस्थान चलाते हैं, मीडिया के बंधु, हर तरह की इंटरटेनमेंट इंडस्ट्री से लेकर के डिजिटल मीडिया तक के बंधु हैं, उनको, पॉलिटिकल फिगर हैं उनको, और यूथ, वीमेन, ऐसे सभी लोगों को रजिस्टर्ड करके आना चाहिए। और जो सचमुच में हिंदू मूवमेंट को आगे बढ़ना देखना चाहते हैं, हिंदू मूवमेंट पार्ट होना चाहिए, उन सबको रजिस्टर्ड करके आना चाहिए।
जी। तो मतलब बात वही है कि उसके पास में एक पासपोर्ट हो और वो अपना वीज़ा, अच्छा वीज़ा ऑन अराइवल है क्या वहाँ?
हाँ, पास थाईलैंड के सबसे अच्छी चीज़ है, थाईलैंड में वीज़ा ऑन अराइवल है, तो पासपोर्ट तो होना कंपलसरी है, इसलिए जो लोग पासपोर्ट नहीं है उनको पासपोर्ट बना लेना चाहिए और ऑनलाइन चले जाएं।
जी।
अभी रजिस्ट्रेशन फ़ीस हमने सामान्य लोगों के लिए तीन सौ यू एस डॉलर है रजिस्ट्रेशन फ़ीस, जिसमें कॉन्फ्रेंस की सारा एक्सपेंडिचर है। और महिला लोगों को हमने दो सौ यू एस डॉलर रखा है। और यूथ जो स्टूडेंट्स है, जो below thirty five identity card के साथ रहेगा, उसको एक सौ पचास डॉलर है उनको।
अच्छा।
और सबको अपना वहाँ फ़्लाइट टिकट तो बुक करना ही है, अभी सस्ता है, बुक कर लेंगे तो अच्छा है। होटल बुक करना है, कॉन्फ्रेंस में आए, पार्टिसिपेट करें, देखो हिंदू रिसर्जन मूवमेंट के भागी रहें।
जी। जी। और जो नहीं पहुंच पाएंगे उसके लिए क्या मतलब आप मीडिया पे इसका प्रसारण होगा?
अभी तो बाद में देखेंगे, अभी अभी इस पर हमने अभी इस पर चर्चा नहीं किया है नहीं किया है।
चर्चा नहीं की।
अभी तो सबसे बड़ी चीज़ है कि वन बाई वन हम लोग उस पर फोकस, मीडिया तो रहेगी वहाँ की, इसमें कोई शक नहीं है।
जी, ठीक है। तो स्वामी जी आपने अपना बेशकीमती समय दिया, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और जितने भी इनिशिएटिव हैं वो बहुत महत्वपूर्ण हैं और इन सब चीज़ों को जान करके सुन करके मुझे अंदर से बहुत अच्छा महसूस हो रहा है। एक ऐसी अनुभूति कि जिसमें कि हर एक हिंदुस्तानी को, हर एक हिंदू को गर्व महसूस होता है। और जितने सारे फोरम्स आपने बताए हैं वो जिनकी आपने स्थापना करके और उनको सुचारू रूप से और सफलतापूर्वक आ, उसको चलाया भी है, इतनी सारी नॉलेज लेने के बाद में मुझे वापस से जा कर के ये वीडियो देखना पड़ेगा और वो दोबारा से मुझे सारी चीज़ें फिर सर्च करके भी एक बार खोजनी पड़ेंगी। इतनी सारी बातें आपने बहुत कम समय में ही हमें बताई हैं।
नहीं, मैं इसलिए बता रहा हूँ कि देखो हमने जितने भी काम किए हैं ना, सब संगठनों के नाम में हिंदू है, क्योंकि हिंदू को हिंदू के रूप में मेन स्ट्रीम समाज में अच्छा काम करने वाला बनना चाहिए।
जी बिल्कुल। जी
नहीं तो क्या था, अच्छा जो काम कर रहा है इंडिक, अच्छा जो काम कर रहा है वैदिक, अच्छा जो काम कर रहा है सनातनी, और बुरा काम जो हिंदू के नाम पर डाल देते। तो ये जो हमने शुरू किया है कि हिंदू संगठन हिंदू नाम से जो कंटेम्प्रेरी काम है काम करेंगे तो हिंदू की विजिबिलिटी दुनिया में, फिर एक्सेप्टेबिलिटी और रिस्पेक्टेबिलिटी बढ़ेगी और एस्टेब्लिश होगी।
बिल्कुल। बहुत बहुत धन्यवाद स्वामी जी आपका। और मैं अपील करना चाहूँगा हमारे जितने भी आ, सत्य सनातन के परिवारजन हैं, अगर उनके पास समय है, पासपोर्ट है, तो वो इस कॉन्फ्रेंस का हिस्सा अवश्य बने और हो सकता है कि मैं भी वहाँ पर आ, आने का,
पासपोर्ट नहीं है तो पासपोर्ट अप्लाई कर लें, आजकल तो पासपोर्ट बन जाता है, जल्दी बन जाते हैं, ऑनलाइन हो जाता है, बन जाता है, आए, अभी तो टाइम है।
हाँ ऑनलाइन हो जाता है, तो मैं बिल्कुल मैं भी प्रयास करूँगा कि वहाँ पर मैं जाऊँ और इस पूरे के पूरे जितना भी वहाँ पर अधिवेशन हो रहा है उसका एक पार्ट बन सकूँ, हिस्सा बन सकूँ। स्वामी जी बहुत बहुत धन्यवाद।
सबको नमस्ते।